अच्छा, परिवारवाद के आरोपों से अब तक दोनों पार्टी क्यों नहीं मुक्त हो पाई है?
व्यवस्था है राजनीति की, वही जिताऊ उम्मीदवार। एक बार अमित शाह ने खुद ने कहा था कि मुझे जिताऊ उम्मीदवार चाहिए, चाहे तुम चंद्रयान से जाके लेके आओ। राजनीतिक व्यवस्था है। अमित शाह वही बोल रहे हैं जो समय काल देश परिस्थिति, चुनाव लड़ना है तो सब करना पड़ेगा आपको जो है। तो परिवारवाद में कांग्रेस ने तय किया कई बार अभी कि नहीं देंगे हम जो है, लेकिन फिर अमरा राम के बेटे को आपने दिया टिकट, रेलवे मिनिस्टर थे, अभी दिया। राम प्रताप हैं डॉक्टर हनुमानगढ़ वगैरह, उनके बेटे को आपने टिकट दिया। ऐसे बहुत से टिकट आपने परिवारवाद में दिए हैं। तो बीजेपी में देखिए तो करीब करीबन आप देखिए कि 13 टिकट हैं जो आप वंशवाद परिवारवाद कहते हैं आप उसको। आप दिया कुमारी को ले लीजिए इसके अंदर, ठीक है, सिद्धि कुमारी को ले लीजिए, किरण महर्षि की बेटी को ले लीजिए, और ले लीजिए, ऐसे 10-15 केसेज हैं वहाँ पे। इधर कांग्रेस में उससे भी ज़्यादा केसेज हैं। आप उठा के मैंने 2 केसेज आपको सामने बताए हैं। तो क्या है कि परिवारवाद का जो इशू है इससे मुक्त हो पाना भारतीय लोकतंत्र में भाजपा कोशिश पूरा कर रही है, लेकिन समय लगेगा। हो सकता है अगले 10 साल में जाके आप परिवारवाद से मुक्त हो जाएं, लेकिन आज की तारीख में ये है कि जो जीतने के कंपल्शंस हैं, जिताऊ उम्मीदवार है, लोकल समीकरण है, बगावत का खतरा है, विकल्प का अभाव है, ये जितने कारण हैं वो सब मिलकर परिवारवाद को जिंदा रखते हैं। तो इस चुनाव में परिवारवाद जिंदा रहा। Let's see future में क्या होता है लोकसभा में।
सर, राजस्थान के पुराने जाट नेता जो हैं सोना राम जी, उनकी जो कांग्रेस में वापसी हुई है उसको आप किस तरीके से देखते हैं?
वही है विनिंग कंपल्शंस और चेंजिंग लॉयल्टीज पार्टी की, जिस तरह से है ये बेसिकली कांग्रेस मैन है। कांग्रेस के ज़माने में ashok gehlot की खिलाफत क्या करते थे, और मैंने कहा ना आपसे, ashok gehlot की खिलाफत करके अब ज़्यादा राजनीति नहीं कर सकते राजस्थान में, तो चले गए बीजेपी में। अब वापस कुछ ऐसे हालात बने हैं, कुछ लोग लाए होंगे सिफारिश करके जुटा के जो है, तो वापस आ गए वो। तो वहाँ घोड़ा मिलानी एक सीट है बाड़मेर के अंदर, तो हेमाराम चौधरी जो पहले मंत्री थे पायलट कैंप के थे, उन्होंने कहा मैं चुनाव नहीं लड़ना चाहता। वो एक भले आदमी है, मंत्री पद उनको वैसे मज़ा नहीं आता था, वो ईमानदार और कुछ अपनी किस्म के आदमी हैं। तो